नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह, मेरा YouTube channel Jai Kisan HP में आप सब दोस्तों का स्वागत है। आज हम बात करते हैं जून की ड्रॉपिंग पर। आज हमारे बागवान बहुत ज़्यादा परेशान है जून की में जो ड्रॉपिंग होने वाली है और हो रही है इसकी वजह से। तो इसका मुख्य कारण सभी बागवान जानते हैं कि जब हमारे पॉलिनेशन कम होता है तब भी हमारा ड्रॉपिंग शुरू हो जाती है। तो ये ये कारण ये है। दूसरा कारण है जब फ्रूट ज़्यादा सेट होता है तो तब भी ड्रॉप शुरू हो जाता है। तो इसके लिए बागवान हमारे थिनिंग कर सकते हैं। और पॉलिनेशन के लिए हमारे बागवान भाई अपने बगीचों में गुलदस्ते लगा करके भी हमारे बगीचों को पॉलिनेशन से थोड़ा सा उसको वो कर सकते हैं, बचा सकते हैं ड्रॉप होने से। तो आ, कल में भी हमारे बागवान भाई लगा रहे हैं, कुछ लगा चुके हैं। मैं तो खुद कुछ सालों से भी दो एक दो सालों से लगा रहा हूँ, तो ज़्यादातर मैं गुलदस्ते से ही काम चला रहा हूँ। तो बड़े पेड़ों में थोड़ा सा जो बहुत ज़्यादा पेड़ हैं तीस चालीस साल के, उसमें थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है कलम लगाना, उसमें नहीं चल पा रही है कलम। तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, वहाँ ज़्यादातर गुलदस्ते से ही काम चला रहा हूँ, या उसके साथ मैं मैचुरियन लगा रहा हूँ, ग्रीन स्मिथ लगा रहा हूँ, रेड गोल्ड है, गोल्डन। तो इन चीज़ों को मैं थोड़ा सा लगाने की ज़्यादा कोशिश कर रहा हूँ छोटे प्लांटों में, तो ताकि पॉलिनेशन की जो कमी है उसे दूर करूँ। तो दूसरी बात आती है, फ्रूट ज़्यादा आता है तो इसमें थिनिंग कर सकते हैं, और थिनिंग के लिए हम प्लानोफिक्स डालते हैं सौ एम एल दो सौ लीटर पानी में, तो इससे भी हमारा जो है ड्रॉप हो जाता है और थिनिंग हो जाती है। तो तीसरा जो एक कारण है वो है सूखा दोस्तों। सूखे की वजह से भी ड्रॉप हमारा बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो मैं आज जो बात करना चाहता हूँ वो है अलग से, वो है हमारे स्प्रे पर। खासकर जून के महीने में हम आ, हमारे बगीचों को बहुत ज़्यादा माइक्रो न्यूट्रिएंट की ज़रूरत होती है। इस वक्त हमें कैल्शियम की ज़रूरत होती है और हमारे पोटाश की ज़रूरत हो जाती है। इसमें जिंक की कई बार जिंक की भी कमी हो जाती है। जैसे हमारा पौधा बोलता है तो उसी हिसाब से हमें स्प्रे तो करनी पड़ेगी, पर क्या होता है कि हम जब टॉनिक करते हैं हमारे बगीचे में नमी कम होती है, जिसकी वजह से हमारा सेब ज़्यादा ड्रॉप होता है। तो इसलिए बागवान भाई जब भी स्प्रे करें, एक तो हमेशा अलग-अलग करें और कोशिश करें आप जब भी नमी नमी है तो तभी आप स्प्रे करें, नहीं तो आप रुकें या बारिश का इंतज़ार करें या फिर अपने बगीचों में मल्चिंग करें, जो बागवान भाई जिन्होंने काला पॉलीथीन लगा के रखा तो वो तो सबसे बेस्ट है जिन्होंने लगाया। जिन्होंने नहीं लगाया तो मेरी तरह बहुत सारे बागवान हैं जो काला पॉलीथीन नहीं लगाते हैं या नेट नहीं लगाते हैं। तो हम तो नेट भी नहीं लगाते, मैं आज तक हमने नेट लगाया ही नहीं है, पर कुछ सालों बाद शायद हमें भी लगाना पड़ेगा क्योंकि तोतों का कहर कुछ सालों से बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो आ, हम बात कर रहे थे ड्रॉपिंग पर। तो ड्रॉपिंग के लिए मेरी जो बात हो रही थी वो यही है कि जब भी हम टॉनिक की स्प्रे करें तो आप हमेशा ये देखें कि आपके बगीचे में नमी है कि नहीं है। तो उसके लिए आप घास की मल्चिंग करके रखें जून के महीने में खासकर, और बरसात आने से पहले आप उस मल्चिंग को हटा दें, नहीं तो आपकी बरसात में नमी ज़्यादा होने की वजह से रूट रॉट लगने का खतरा है, आपकी सेब की जड़ें खराब होने का खतरा है। तो इसलिए आप बरसात में मल्चिंग को हटा दें। और जून के महीने में जब भी आप स्प्रे करें टॉनिक की तो आप ये देखें कि आपके बगीचे में नमी है कि नहीं है। और एक कारण और है दोस्तों, अब जून के महीने में बहुत ज़्यादा तूफान आता, हवा आती है। वो ये वजह होती है कि मानसून जब आना शुरू हो जाता तो उससे पहले बहुत ज़्यादा हवा होती है और हवा की वजह से बहुत ज़्यादा ड्रॉप होना शुरू हो जाता है। तो बागवान भाई देख लें, आजकल तो सबके नेटों में पता लग जाता कि मौसम कैसा है, हवा कितनी आने वाली है। तो अगर तूफान आने वाला है तो बागवान भाई अपने बगीचे में प्लानोफिक्स पैंतालीस एम एल दो सौ लीटर पानी में डाल करके अकेले स्प्रे कर लें। इससे क्या हम हम कुछ हद तक ड्रॉपिंग को बचा सकते हैं। खासकर जून के महीने बहुत ज़्यादा ड्रॉपिंग होती है, पंद्रह जून के आसपास। उस वक्त क्या होता है, बहुत ज़्यादा सूखा पड़ता है, इसलिए उन दिनों में आप टॉनिक ना मारें और स्प्रे करने से भी बचें। स्प्रे आप करें तो मेरे ख्याल में जब आपके लगता है नमी है, जैसे आजकल थोड़ी सी बारिश आई हुई तो आजकल आप थोड़ा सा हल्की जैसे टॉनिक भी है आपका स्प्रे करके रखें। तो मेरे बगीचे में तो आजकल अखरोट साइज़ है जो सेब का है, तो इस वक्त मैं माइक्रोबुटालिन कर चुका हूँ और टॉनिक भी मार चुका हूँ। तो दोस्तों, जिन बागवान भाइयों ने टॉनिक नहीं मारा है तो वो आजकल टॉनिक कर लें। टॉनिक के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप किसी को पूछें, माइक्रो न्यूट्रिएंट कोई भी मार लें जिसमें आपके सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट हैं तो वो आप मार सकते हैं। अगर आपके बगीचे में आपको लगता है कि उसमें आपकी जो कमियां हैं तो आप उसी हिसाब से स्प्रे करें। खासकर यूरिया वगैरह या उन्नी अब ना करें आपके जून के महीने में, ये आपके लिए और भी ज़्यादा घातक हो सकती है। ये आपके पेटल फॉल के बाद ही स्प्रे होती है, यूनी यूरिया वगैरह जितने भी हैं, या मई स्टार्टिंग में। और आपके जब सूखा पड़ना शुरू हो जाता है तो आप इन चीज़ों को बचें जो खासकर नाइट्रोजन वाली चीज़ों से स्प्रे करने से। और स्प्रे जब भी करें तो आपके बगीचे में नमी हो तभी आप स्प्रे करें, अन्यथा ना करें। दोस्तों, मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।
और आप अपने सुझाव मुझे बताएँ मेरी वीडियो के बारे में। अगर आपको जो भी गलती लगती है तो मुझे माफ़ करना। हो सकता है मैंने कुछ गलत भी बोल दिया हो हो सकता है मैंने इसमें कुछ ढंग से ना बोला हो तो इसके लिए मुझे आप माफ़ करें। पर दोस्तों आप जो हमारे नए मित्र इस पर आए हुए हैं तो प्लीज़ वो बेल आइकन दबाएँ ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुँच पाए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री कृष्ण।